Coal mines regulation 2017 27 November 2017 regulation number 27 regulation 27 manager की योग्यता और नियुक्ति qualification and appointment of manager. छह, यदि अनुपस्थिति के कारण या किसी अन्य कारण से मैनेजर खान की दैनिक निजी देख रेख करने में असमर्थ हो अथवा एक्ट, रेगुलेशंस या उनके अधीन दिए गए आदेशों के अनुसार कर्तव्य पालन में असमर्थ हो तो मालिक, एजेंट या मैनेजर किसी व्यक्ति को, जिसे वह सक्षम समझता है, खान के मैनेजर के रूप में लिखित रूप में ऑथराइज करेगा। परंतु आई ऐसा व्यक्ति मैनेजर सर्टिफिकेट धारक होना चाहिए। ई चीफ इंस्पेक्टर की पूर्व लिखित सहमति, जिस पर उसके द्वारा लगाई शर्तें लागू होंगी, के बिना ऐसा ऑथराइजेशन तीस दिन से अधिक के लिए प्रभावी नहीं रहेगा। ई मालिक, एजेंट या मैनेजर ऐसा ऑथराइजेशन करने के तुरंत बाद इसकी लिखित सूचना, नोटिस रजिस्ट्री चिट्ठी, स्पीड पोस्ट या फैक्स द्वारा रीजनल इंस्पेक्टर को भेजेगा। इस सूचना में ऑथराइज करने का कारण, ऑथराइज किए गए व्यक्ति की योग्यता और अनुभव तथा ऑथराइजेशन चालू व खत्म होने की तारीख लिखी होगी। इफ़ सब रेगुलेशन थ्री में दी गई योग्यताओं वाले व्यक्ति को छोड़कर अन्य अवस्थाओं में चीफ इंस्पेक्टर या रीजनल इंस्पेक्टर ऐसे ऑथराइजेशन को लिखित आदेश देकर रद्द कर सकेगा। सात ऑथराइजेशन की अवधि में उपरोक्त प्रकार ऑथराइज किए गए व्यक्ति को वे सब जिम्मेदारियां व कर्तव्य निभाने होंगे जो मैनेजर पर लागू होते हैं। उस पर मैनेजर का सब उत्तरदायित्व भी रहेगा। आठ कोई भी मैनेजर कम से कम थर्टी डेज का पूर्व लिखित नोटिस मालिक या एजेंट को दिए बिना अपना पद नहीं छोड़ेगा। परंतु मालिक या एजेंट किसी मैनेजर को इससे कम अवधि के नोटिस पर पद छोड़ने की अनुमति दे सकेगा। नौ कोई मालिक या एजेंट किसी मैनेजर को तब तक ट्रांसफर या डिस्चार्ज या डिसमिस नहीं करेगा जब तक कि उसकी जगह पर सब रेगुलेशन के अनुसार सही योग्यता वाला व्यक्ति उस मैनेजर को कर्तव्य मुक्त रिलीव नहीं कर देता। दस मालिक, एजेंट या मैनेजर को यह अधिकार नहीं देगी कि नोटिस की अवधि में किसी भी व्यक्ति को सही योग्यता न होने पर भी माइंस के मैनेजर का काम करने के लिए ऑथराइज करे। परंतु मैनेजर के बीमार पड़ने पर या किसी ऐसे कारण की अवस्था में जिस पर मैनेजर का कंट्रोल न हो अथवा चीफ इंस्पेक्टर की पूर्व लिखित अनुमति से उसके द्वारा लगाई गई शर्तों पर वह ऐसा कर सकेगा। परंतु चीफ इंस्पेक्टर उस तारीख से जिससे माइंस सही योग्यता वाले मैनेजर के बिना चलाई जाती है, साठ दिन से अधिक के लिए ऐसे ऑथराइजेशन की अनुमति नहीं देगा।
ग्यारह मैनेजर और असिस्टेंट मैनेजर को मालिक या एजेंट माइंस के सब प्रवेश मार्गों के पाँच किलोमीटर के अंदर उचित आवासीय सुविधा प्रदान करेगा और मैनेजर और असिस्टेंट मैनेजर ऐसे दिए गए मकान में निवास करेगा। परंतु जहां कुछ विशेष कठिनाइयों के कारण इस प्रावधान का पालन करना व्यावहारिक रूप से संभव नहीं है, वहां चीफ इंस्पेक्टर कुछ शर्तों के साथ लिखित आदेश देकर इससे छूट दे सकता है। बारह किसी मैनेजर को मालिक या एजेंट कोई ऐसा काम नहीं सौंपेगा, न स्वयं वह कोई ऐसा कार्य करेगा जिसके कारण उसे माइंस से बार बार या लंबे समय के लिए गैर हाजिर रहना पड़े। तेरह यदि सब रेगुलेशन ग्यारह या बारह में दी गई किसी बात के संबंध में कोई संदेह उत्पन्न होता है तो इस विषय को चीफ इंस्पेक्टर के पास निर्णय के लिए भेजा जाएगा। चौदह सब रेगुलेशन पाँच में दिए को छोड़कर अन्यथा कोई मैनेजर दूसरी खान में मैनेजर या किसी अन्य हैसियत से कार्य नहीं करेगा। सब रेगुलेशन फाइव के अनुसार पाँच चीफ इंस्पेक्टर की पूर्व लिखित अनुमति के बिना, जिस पर उसके द्वारा लगाई गई शर्तें लागू होंगी, कोई भी व्यक्ति एक से अधिक माइंस में मैनेजर का काम नहीं करेगा और न ही ऐसा करने के लिए नियुक्त किया जाएगा। परंतु यह अनुमति 12 महीनों से अधिक के लिए प्रभावी नहीं रहेगी जब तक कि उसका नवीनीकरण न किया गया हो। परंतु यह और कि जिन परिस्थितियों के कारण ऐसी अनुमति दी गई थी उनमें परिवर्तन हो जाए, अथवा चीफ इंस्पेक्टर पाता है कि मैनेजर उसके चार्ज में दी गई माइंस की प्रभावी निगरानी करने में समर्थ नहीं है, तो वह दी गई अनुमति को बदल सकेगा या रद्द कर सकेगा। Thank you for watching videos.